शरीर में होने वाली अलग अलग गतिविधियों को हमारे अन्य अंग पहले ही पहचान लेते हैं और उस पर अपनी प्रतिक्रियाएं देते हैं। ठीक ऐसे ही छींक आती है जो हमारे शरीर के कई अंग एक्टिवेट हो जाते हैं और इनमें हमारी आंखें भी शामिल हैं। वैसे तो छींक आना एक काफ़ी नॉर्मल बात है, भले ही वो इस corona काल में काफ़ी एबनॉर्मल चीज़ रही हो, लेकिन क्या आपको पता है कि हम कभी भी खुली आंखों से नहीं छींक सकते? अगर आपका जवाब नहीं है तो आइए देखते हैं इसी से जुड़ा हमारा फैक्ट नंबर 3।
छींक आना बहुत ही आम बात है और ये हम सभी को आती है। दिन भर में 2 से 4 बार छींक आ भी जाए तो अच्छा ही होता है, क्योंकि इससे हमारी नाक और गले में फंसे कई प्रदूषित कण बाहर निकल आते हैं। लेकिन जब यही छींक लगातार आने लगे तो गंभीर समस्या हो सकती है। लगातार छींक आने की वजह से आपको सिर दर्द, चिड़चिड़ाहट और फिर सर्दी जुकाम को भी शिकायत हो सकती है, जो कई दिनों तक आपको परेशान कर सकती है। छींकते वक्त हमारे शरीर के कई अंग एक्टिव हो जाते हैं, लेकिन क्या आपने छींकते वक्त एक चीज नोटिस की है? छींकते वक्त हमारी आंखें बंद हो जाती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि छींकते वक्त आंखों को खोलकर रखना बहुत ही मुश्किल होता है। इतना ही नहीं, कई बार छींकते वक्त आंखें खुले रखने की कोशिश करना भी काफी नुकसानदायी हो सकता है। लेकिन क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि छींकते वक्त हमारी आंखें हमेशा बंद क्यों हो जाती है? शरीर में होने वाली अलग अलग गतिविधियों को हमारे अन्य अंग पहले ही पहचान लेते हैं और उस ओर अपनी प्रतिक्रिया देते हैं। ठीक ऐसे ही छींक आते ही हमारे शरीर के कई अंग एक्टिव हो जाते हैं और इनमें हमारी आंखें भी शामिल है। किसी भी व्यक्ति के छींकने में ट्राइजेमिनल तंत्रिका की जिम्मेदार मानी जाती है। यह हमारी नाक, आंख, मुंह और जबड़ों को भी नियंत्रित करती है। यही कारण है कि छींक आते वक्त इन सभी अंगों पर जोर पड़ता है और हमारी आंखें बंद हो जाती है। छींक का दबाव इतना तेज होता है कि कई लोगों के आंसू भी निकल आते हैं।
नॉलेज मंत्रा के इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी नॉलेज मंत्रा के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।